कैसे हैं आप सब लोग मैंने में अर्विन दरोड और आप मुझे देख रहे हैं मेडिजी केमिस्ट्री चैनल पर इस सीरीज में अभी तक मैं 55 प्लस वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ सुबह और शाम को दो अप्लोड कंटिनूसली यहाँ पर मैं कर रहा हूँ सो आप लोगों क्या करना है दो छोटी छोटे काम करना है आपको सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को दूसरा बेल आइकन के बटन को दबाना है ताकि आपको नोटिफिकेशन समय से मिल सके और आप केमिस्ट्री के वीडियो को तुरंत सबसे पहले सोल कर सको सो इस बार जो मैंने चप्टर चूस किया है वो है केमिस्ट्री इन एवरेडे लाइफ बहुत ही सिंपल सा चप्टर है और बहुत ही असान कोशन आते हैं ताकि आप लोगों का मोराल भी भूस्टो की ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं तो इस वीडियो का बेनिफिट आपको कैसे मिलेगा जरो उसको चेक कर लीजिए फड़ाफ़ट से और याद रखेगा पहले आपको सोल करना है आपसे पूछा है कि यह जवाब दीजे फिर में आपको बताता हूं इसका अंसर क्या हो सकता बहुत अच्छा सवाल है और काफी बाद पूछा चाता है एक्चली यह एस्परीन है फस्ट ओफोल तो यह तो आप लोगों को पता होगा तो यह एस्परीन का फोमिला है और आपको यह बताना है कि यह ABCD में से क्या है So, फड़ा फट से आप अपना answer दीजी, फिर मैं आपको बताता हूँ So, finally guys, इसका answer बनेगा C, अगर आपने C लगाया तो बिल्कुल सही हो This is analgesic तो यह analgesic है, जो कि क्या करता है basically जरा सोचिए, यहाँ पर आप aspirin को कहां इस्तमाल करते हैं पेन रिलीफ के लिए, सबको पता है, यह analgesic है, ठीक है So, यह pain को reduce करता है Next question को चेक करते है, फटा-फट से question number 2 Which one of the following type of drug reduces fever? Fever को reduce कोन करता है, फटा-फट से बताइए So, अपना answer लोग कर लो, फिर मैं आपको बताता हूँ So, finally, इसका answer बनेगा antipiratic Antipiratic drugs ऐसी होती है, जो की fever को reduce करते है Question काफी बार पूछा गया है Next question को चेक कर लेते है, now the next question is कहता है, the gas leaked from storage tank of union carbide plant in bhopal gas tragedy यह question तो बहुत सार एक्जाम में पूछा जा चुका है Answer अपना लोग कर और फिर मैं आपको answer बताता हूँ So, the answer of this question is A, अगर आप A बताएं है, तो बिल्कुल सही है That is methyl isocyanide, यह इसका answer बनेगा So, guys, अलीव फटाफर से question number 4 चेक कर लेते हैं Now, the question number 4 is, the antibiotic used for curing tuberculosis आपको यह बताना है कि tuberculosis को cure करने के लिए आप कौन सा antibiotic इस्तमाल करते हैं अपना answer लोग कर लो, फिर में आपको बताता हूँ So, finally, इसका answer बनेगा B, अगर आपने B लगाया तो बिल्कुल सही है That is streptomycin, streptomycin का इस्तमाल हम लोग किसको किसमे करते हैं Antibiotic के तोर बे, tuberculosis के अंदर करते हैं So, finally, next question, now the next question is Question number 5 देखिए, कहता है, the blood red color in the combination Test of nitrogen and sulfur in organic compound is due to the formation of आप से पूछा कि blood red color किसकी वज़े से बनता है That is, जब आप nitrogen और sulfur का combination लेते हैं organic compound के साथ So, फड़ा फड़ से बताएगे, फिर मैं आपको answer बताता हूँ So, यह होता है, due to feric sulfur cyanide अगर आपने यह बताया है, तो आप बिल्कुल सही हो और यह question भी बहुत बार पूछा गया है Next question को check करते है, question number 6 Which of the following is not a part of green chemistry आप से पूछा है कि green chemistry का यहाँ पर कौन सा part बिल्कुल भी नहीं है Simple सा question है, जिसका तुरंट आप answer दे सकते है Answer of this question is See, nuclear chemistry, green chemistry का part बिल्कुल भी नहीं है Next question check करिए That is, mean mata disease is due to the pollution of यह भी बहुत बार अलग लग पूछा जा चुक है State level पर बहुत बार आया है यह question तो बताये इसका answer क्या होगा That is, mean mata disease is due to the pollution of आप बताये इसका answer क्या होगा तो इसका answer बनेगा देखे, मेरी तरफ से answer है इसका C अगर आपने C लगाया तो बिल्कुल सही हो That is, industrial waste of mercury into fishing water That is so much important उसकी वज़े से यह problem create होती है Now the question number 8 Which is very simple again That is, which of the following regions of atmosphere contains ozone आपको यह बताना है कि ozone कौन सी layer में होता है फड़ा-फड़से answer करिए फिर मैं आपको बताता हूँ So the answer to this question is D अगर आपने D लगाया तो आप बिल्कुल सही हो That is, stratosphere Stratosphere के अंदर क्या होता है ozone layer होती है Next question को check करता है फड़ा-फड़से question number 9 Now the 9th question is Which of the following could act as a propellant for rockets Rockets के लिए propellant के लिए कौन यहाँ पर इस्तमाल के जाती है कौन सी cases का mixture इस्तमाल के जाता है आपको बताना है So finally guys इसका answer बनेगा C, अगर आपने C लगाया तो आप बिल्कुल सही हो Liquid hydrogen and liquid oxygen को propellant के तोर पे इस्तमाल के जाता है Now the last question of this video And that is Aspirin is known as आपको बताना है कि Aspirin जो कि आप जिसका formula आपने सबसे पहले question में देखा था उसका नाम क्या है Again interesting question रे काफी पार पूछा गया है Aspirin का आपको नाम बताना है So finally आपना answer लोग कर लीजे फिर मैं आपको बताता हो So इसका answer बनेगा A अगर आपने यह लगा तो आप बिल्कुल सही हो That is Acetyl Salicylic Acid So guys यह मेरी तरफ से 10 questions हो गए I hope आप लोगों का अच्छा लगा होगा और अगर आपको अच्छा लगा हो तो आपको छोटे-छोटे चार्ट काम करने है That is first of all आपको subscribe कर लेना चलको और bell icon के बटन को दबाना है ताकि आप लोगो notification समय से मिल सके दूसरा इन वीडियो को share जरूर कीजिए Guys आप याद रखे वीडियो जित्ती दूर तक जाएंगी मैं आप गैरेंटी देता हूँ हमारी टीम आपके लिए उतने ही अच्छे questions लेकर आएगी और वीडियो डेली अफ्लोड करेगी और तीसरा सबसे important देज लाइक करो यार क्या फर्क पड़ता है लाइक करो दिल खोल के लाइक करो इन वीडियो को और चोथा कोमेंट सेक्शन में अपने मार्क्स हो जरूर आपको बताने है कि हम लोगों को असानी रहे और हम आपको क्या कर सके valuable suggestion दे सके so guys thank you so much for watching subscribe करना मत बुलेगा thank you so much thanks a lot